लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें दूर तक फैले हुए ये उंचे पहाड और देवदार के लंबे पेड अपने साए में नजाने कितनी दास्ताने छुपाए हुए हैं इनही दास्तानوں मेंसे एक दास्तान है वर्मा कोटेज की जो इन पहाडों के बीच है वर्मा सहाब और उनकी पत्नी तो बरसों पहले पर लोग सी धार गए पर अपने पीछे छोड़ गए एक रंगीला खुश मिजास मचलता हुआ भाहूरा यानि कि उनकी इकलाती आुलाद विजे वर्मा और करूरों का ये बिजनिस एक बार एक बार प्यार से तु बोल प्यार से तु बोल मेरे यार एक बार एक बार प्यार से तु बोल प्यार से तु बोल मेरे यार जब एक लड़का किसी लड़की से मिले उसे हो जाता है प्यार वो मूसे तो कुछ भी न कहे पर दिल तो ये कहता है यार क्या एक बार एक बार प्यार से तु बोल प्यार से तु बोल मेरे यार एक बार एक बार प्यार से तु बोल, प्यार से तु बोल मेरे यार जब एक लड़का किसी लड़की से मिले उसे हो जाता है प्यार वो मुझ से तो मुझ भी नो कहे पर दिल को ये कहता है यार एक बार एक बार प्यार से तु बोल, प्यार से तु बोल मेरे यार एक बार एक बार प्यार से तु बोल प्यार से तु बोल मेरे यार सामने तु आ गई बेकरारी छा गई पहली मुला कात हो गई सामने तु आ गई बेकरारी छा गई पहली मुला कात हो गई होश तु उड़ा गई धड़कने बढ़ा गई दिल से दिल की बात हो गई इन दिगाहों ने इन अदाओं ने ले लिया है मारा एक बार एक बार प्यार से तु बोल प्यार से तु बोल मेरे यार एक बार एक बार प्यार से तु बोल मेरे यार हरुड़ा तु बोल मेरे अच बार मेरे यार प्यार से बार एक बार एक बार बार खी चम खोदिए ह्सिति ह्सक्व ने सब Georgi तूने मेरा दिर चुरा लिया तेरे इन सवालों में खो गई खयालों में तूने बुर्द दिल मुझे दिया मेरे धड़कंपे, मेरे चाहत पे मेरा ना इंतिया एक बार एक बार प्यार से तो बोल मेरे यार जब एक लड़का किसी लड़की से मिले उसे हो जाता है त्यार वो मुझे तो कुछ भी न कहे पर दिल तो ये कहता है यार एक बार एक बार प्यार से तो बोल मेरे यार प्यार से तो बोल मेरे यार प्यार से तु बोल मेरी यार, प्यार से तु बोल मेरी यार यह देखो, क्या है अब, आज फिर नाराज है, नाराज नहीं होंगे तो क्या खुश होंगे, अब कौन सी गलती हो गए हमसे, गलती, अरे पूछ हो जाकर अपने विक्रभ अंकल से, अंकल आयते, अरे कब-कब नहीं आये वो, कितनी बार फोन किये, अरे किस-किस से जुट बो करवा, फिरू, ना मलुम कब शुट हो गया तो, जान्दयो कहल कितना जुरूरी काम था, अरे तुम्हे किसी कंट्रैक्त-पे साइन करने हैं, और आज उसकी आखनी तारीक है बस, इतनी सी बात, यह उतनी सी बात है और क्या, आज आखरी तारीक है ना, तो दस्तकत हो जाए रोक क्यों दी? क्या? अपनी प्यारी सी मुस्कुरा हट. काका! क्या है? मुस्कुराई है न? मुस्कुराई है. अरे मेरे प्यारे काका. प्लीज? जाब जागर जल्दी से तो यानुजा. अब पता चला कि नया दिन शुरू हा है. रामदीन! नमस्ते साथ. रामदीन! आईये विक्रम बाबू, आईये. आ, मतलब ये के छोटे सहाब बहादूर आज मौजूद है. आपको कैसे पता चला? तुम्हारी मुस्कराहत से. तुम कब और कैसे मुस्कराते हो मुझे मालूम है. बुला उसना राएक तुम्हार। गुर्मॉर्णिंग अंकल. अंकल, मैं कबसे आपकी रहा देख रहा था? काका बता रहे थे कि आज कोई आखरी तारीख है, कुछ कॉंट्रेक्ट साइन करवाने है? ओहो, आखरी तारीख वाला कॉंट्रेक्ट, बहुत परिशान कर रहा था इसमें. इसने नहीं, तुमने. मैंने? ओहो, यानि कि मैंने तो दस्तिकत करने इस पर. वाव, वरे नाइस पैन. इंपोर्टिड है? अंकल, आपका भी जाब नहीं है. हर चीज का एक नया स्टाइल, हर बात का एक नया अंदाज. बक्वास, बंद करो. करूँ? साइन. हो गया. आखरी तारीख वाला काम हो गया. अंकल, नाश्ता वास्ता? नाश्ता यंग मैन इस वक्त दिन के देड़ बजे हैं, ये नाश्ते का टाइम नहीं, लंच का टाइम है. तो लंच? अब हमारे ऐफिस जाने का टाइम है. तौ आपवी काम बेजारहे है? हम काम बेजारहे. मैं भी काम बेजारहा? कैसा काम? शिकारी. कहे के शिकार? खर्गोश्का. काम मानाली. इसी बरफ पर फिसलते फिसलते कांटा. कांटा? हाँ, शांटा. इसी बरफ पर फिसलते फिसलते जिन्दगी हाथों से फिसल गई और वो मुझे केला छोड़ गई काश मैं भी उसके साथ फिसल गया होता पिछले पांच सालों से सर्दी हो या गर्मी बर्फ हो या धूप मैं इस पुल के आस-पास पैटकर उसकी रहा देखा करता हूँ मेरे मतलव और नाम पर तो सिर्फ कर Alg क कांता तो कि तुम वहिए हो और अगर नहीं हो और यह तुम्हेरा दूसरा जैम है तो तुम पांच सानों में अतनी बड़ी कैसे हो गई ये तुम क्या कह रहे हो, मनुझ? कहीं तुम मजाख तो नहीं करें? मजाख? तुम कांता को मजाख? मेरा मतलब शांता को. क्या नाम था उसका? कांता. मेरा नाम शांता है. तुम ही मेरी कानू हो. तुम ही मेरी शानू हो. मुझे अस कांता की कसम जो मैं जुट बनू, मेरा बिश्वास करो. कोपाल, क्या हुआ? कुछ नहीं, पसीना हो रहा है तो ठीक है न, यर। ठीक हूं ठीक तो नहीं लग रहा, मैं भी डॉक्टर को पॉपट को पॉपट को पॉपट हूं, कोई जरूत नहीं, मैं ठीक हूं ज़रूरत है सारा बदन बरफ की तरह धंडा है मैं कहरा नौ में ठीक हूँ बुरा सपना देखा था बस धर्थ तेरी की तुझे देखकर मेरी जान निकल गई थी जान के बच्चे आज कौन से जान को बिदा कर क्या है थी कोई जानता मेरा मतलब कांता चली गई कई काम से बिचारी एक बात बता गदे तुझे का बकल आएगी क्यों अपनी जिंदीगी बरबाद कर रहा है अरे को मैं अबाद करने वाली मिल जाये तो मैं उसे तेरी भाभी बना दूँगा भाभी या भाभी न.. अरे को अच्छी लड़की ठूट के शादि वाधि कर ले या अरे अच्छी लड़की की तो तलाश कर रहा हूँ, तुभी ढूंदे ना कोई अच्छी सी, तेरी कसम को पाई, जो लड़की तू बताएगा, उससे मैं शादी कर लूँगा प्रामिस, I promise, मुझे तेरी बात पसंद आई यार, भाई अपने पसंद तो आ गई आई हाई हाई, क्या पाउ है, भाई भाई इन्हें जमीन पर नहीं हमारी छाती पर रखीये ना यार, जाई है, क्या कमर है, क्या लचक है वह, क्या बाल है, जैसे सूरज की किर्णो को किसी ने बाद लिया हूँ, सही बात है यार आए, क्या चाल है, जैसे मन में कुद कुद ही हो रही हो आए, हाए, ये गुलाबी होट, जैसे फूलों की सारी लाली चुरा ली हो ये हिर्णी जैसी आखे हाई में मर जवाँ जाने मन, इन प्यारे ब्यारे हाथों से हमारे मूँ में भी सारी, मूँ के बजाए मूँ पर दे दिया ये हुई ना बात, विजे के लिए से बहतर, और कोई बला हो नहीं सकती अरे है का वो यार? वो रही सामने, रंग भी रंग के कपड़े पहने हमारी तरफ ही आ रही अरे क्या बात है गोपाल, जिंदगी वाकी सवर जाएगी नस्दीक संबल कर जाना, वरना सुरत बगड़ जाएगी अच्छा, अगर ये बात है, तो लगे शेट, मैं तुम्हें सौ का भाद देता हूँ तो मेरे भी लगे पचास, सौ का भाद ना अब देखना विजे का फॉर्मिला 44 चलो चलो फोटो खिश्वा परे अरे, कितने हैंसम है ये दो, ना हाँ यार अरे, दूसरे ने हमें देखकर मूँ क्यों फेर लिया अरे, शर्मा रहा होगा, लेकिन कितना स्माच है ना चलो गुपाल, चले अरे, ये तो लंगड़ा है हाँ, हाँ, लंगड़ा हूँ मैं अरे, गोली मार दो मुझे, पाड़ी से फेक दो मुझे आप जैसे खुपसूरत और पूरे इंसानों के पीच, मुझ जैसे अधूरे इंसान को जीने का कोई आक नहीं क्या हुआ? क्या बात है लड़कियों? मैं बताता हूँ, हाँ, मैं लंगड़ा हूँ सर और इन लोगों को मेरा लंगड़ा होना पसंद नहीं अब आभी बताए अगर भगवान ने मुझे ऐसा बनाया तो इसमें मेरा क्या अदोश है? आप तो इनके टीचर हैं, क्या आप इने यही शिक्षा देता है कि एक अपाहेज की बेबसी का मजा खोड़ाया जाए? बेटे, I'm sorry, इनकी तरफ से मैं माफी मांग लेता हूँ, चलो, चलो, माफी मांग लो, माफी मांग लो जाओ, जाओ और खेलो, जाओ, जा तू भी खेल, ओ, sorry यह सब क्या था? विजे का फॉर्मिला फॉर्टीफॉर, और अभी तो शुरुवाद है, आगे तमाशा देखना अब तुमेरा हाथ छोड़ दे, और मैं लुड़क तो वह उस खाई की तरफ जाएगा और फिर दुनिया से एक और नेक इंसन कम हो जाएगा, क्यों? अरे ने यार, तू समझा नहीं, वही मुझे समझालेगी, तू देख तो सही देख, पीछे खाई है, तू ऐसे कोई हरकत नहीं करेगा, समझा कॉपाल, शर्त तू नहीं लगाई है अरे भाड में गई शर्त, चल्ट साला डर पो भीचो पास्टर्ड अब ठीक हो ना? साला कलाकार जी? बिमार है ना? क्या जरूती धलान पर ऐसे भागने की? कुछ हो जाता तो? जो हो गया तो हो गया ना, देने दीचे थैंक्यू मैडम मेरी वजय से आपने अपनी जान को खत्रे में डाल दिया एका पहिच के लिए प्लीज, कुछ मत कहिए आप ठीक तो है ना? ठीक है अब मैं कुछ नहीं कहूंगा सारा कुसूर तो उस रेस का था रेस? हाँ मोटरसाइकल रेस जुनून था मुझे मोटरसाइकल चलाने का बहुत बड़ी रेस थी और इससे पहले कि मैं जीत का कप अपने हाथों में उठा पाता मैं अपना बोज उठाने के काबिल ना रहा विनिंग पॉइंट पर मोटरसाइकल फिसल गई और मेरे पैर की हड़ी कई जगह से तूट गई चूट अपरेशन्स हुए डॉक्टरों ने का कि मैं ठीक हो जाऊंगा बिल्कुल पहले की तरह मगर मेरा दिल तूट गया था खुद को घर की चार दिवारी में कहित कर लिया किताबें पढ़ता था कीत लिखता था वायलिन बजाता था बकवास यार दोस्त मुझे कभी-कभी भार ले जाते थे जैसे जबर्दस्ति आज मुझे यहां तक ले आए डॉक्टरों ने कहा मैं चल तो क्या फिर से दोड़ भी सकूंगा और क्या हो गया यहां क्या हो गया आप तो दोड रहे थे आप बाकी दोड रहे थे अरे हां मैं तो बाकी दोड़ा था अब सही कह रही है मेरा नाम आप नहीं सीमा है मेरा नाम विजय वर्मा है प्लीज टुमीट यू चल गए चुरी पचास रुपै मुद्धितों के बाद मैं हस रहा हूँ सीमा, पहली बार ऐसा लग रहा है कि जिंदगी अब भी बाकी है, तुमसे मिलकर मैं एक अजीब सा confidence महसूस कर रहा हूँ, इसी तरह मुझे देखती रहना, देखो सीमा, देखो, मैं चल सकता हूँ, मैं चल तो क्या, मैं भाग भी सकता सुमा, प्लादी एडिएट, बाइट बाई वाँ गोपाल, वाँ, कमाल हो गया, अरे वीजेशर्थ हार गया, भोभी सोका वाओ, तो पचास का कितना हुआ अरे हिसाब लागाने बैठेगा तो रात हो जाएगी अरे यार रात तो तब होगी, जब पहले हमारी पाटी होगी वो भी विजय के हारने की पाटी अरे छोड यार, हाराओ खिलाडी क्या पाटी देगा अरे बेवकूफों, अभी तक हार और जीत का फैसला हुआ नहीं, खेल अभी बाकी है अरे अब क्या बाकी है, तुझे क्या लगता है कि आज की शारारत के बाद वो तेरा मुझ देखना पसंद करेगी अरे अपनी सैंडल इतनी बार मारेगी तेरी खोपड़ी पे कि छन्नी की तरह सुखाख हो जाएंगे ये तो वक्त ही बताएगा गोपाल, लेकिन सबसे पहले मुझे ये बताओ, कि वो इस वक्त है का वो इस वक्त शॉपिंग सेंटर में हाँ, तुम भूगल बजाओ, मैं समझ गया ना लो आगे कल वाले कलाकार, धोके और फ्रोड के उस्ताग नमस्ते जुझ आखिर ये सब नाटक करने की क्या जरुवत थी? तुम्हारी होने वाली भाभी लाने के लिए, आखिर है का शेजादी? वो, दुकान में, सुनिये, बहुत नाराज हैं आपसे, बच के जाना थैंक्यू फर्मा ये, हमारी मेम साब सिर्फ देख रही है कि कुछ खरीदा भी है खरीदा भी है, पैक भी हो गया कितना हुआ? 500 रुपर गूड ये दीजे, थैंक्यो उनसे कहे देना कि मैं बाहर खड़ा हूँ, जी अच्छा एक्स्क्यूज मी, ये भी पैकर देजिए और बिल देजिए, प्लिल आपका क्लियर हो गया हाँ, किसने की? आपके साब ने मेरे साब ने? जी हाँ कॉन? वो बाहर खड़े हैं, आपकी रहा देख रहे है एक बार मेरे हाथ लग जाओ, फिर देखूंगी हाँ भाँ भाँ, भाँ भाँ, मुझे तैर नहीं आता भाँ, भाँ भाँ बच्छाओ बच्छाओ पाँ सच बताओ तुम तरना आतागी नहीं? यह इम गिल यू इम गिस यू इहाँ यू बच्छाओ बच्छाओ सिमा सीमा सिमा यह यह सीमा सीमा लाब मुझे देख रएं पर भी वं ज़रा आज़रोजए और नजरे मिला के भी के लोग्या मुझे देख बेखं़ू मुझे देख पीयों नीना मुश्कूर आह सब आए मिलाना यो पल के जुकाना सनम ये प्यार ही तो है सनम ये प्यार ही तो है कार के भाहाना यो पीछे पीछे आना अकेली मुझे पापे यो राहों में ससाना सनम ये प्यार ही तो है सनम ये प्यार ही तो है तुमसे ही मुझे को प्यार है चाहूं तो दिल पे करार करों पाहों में भर लू मैं तुझे आजाने जाना इकरार करों नजर तु अदा तु दिगर तु मफा तु जाने दिगर तु है मेरी जिंदगानी पकड के कलाई यू उनली दबाना यू नजर मिलाना यू बल के जुकाना सनम ये प्यार ही तो है आई मजाँ चखासना तेरी तो हरी गोत पे आई मजाँ चखासना तेरी तो हरी गोत पे नखु भलाँ कैसे पे बसना चले जजबात पे ये शोखी शरारा ये तेरी गी चाहर थोड़ी ती भूली में हो थोड़ी ती दिवानी जहान कोई आए तहां मचे बुलाना अकेली मचे पाके जो राभू में सताना सना ये प्या ही तो है ये प्या ही तो है मुझे देखके ये तेरा मुस्कुराना ये नजरे मिलाना ये ये पल के जुकाना सनम ये प्या ही तो है सनम ये प्यार ही तो है सनम ये प्यार ही तो है सनम ये प्यार ही तो है कि अधादे हैं या उड़ गए जी वो पूछ कहने की जरूरत नहीं मुझे मालूम है मगर राप तक तो वो आ ही जाएगा तो उससे कह देना कि उसके डैडी के एक दोस्त है दीवान महिंदरनाथ उनकी बेटी कल आ रहे है नाम है उसका रेनू डॉक्टर है यहां के पास कि किसी गाउं में उसकी पोस्टिंग हुई तीन चार दिन वो यहां रहेगी मैं चाहता कि विजय जा कि उसको रशीप करें चाहता हुई तो कि विजय जा कि उसको रशीप करें चाहता हुई कि यह लोग अभी तक पहुंचे क्यों नहीं अरे काका अगर कोई गाड़ी गयोती तो आती ना क्या मत्तब क्या वो मेरी तो कुस्तमझ बने ही आरा है लो आ गए उनकी गाड़ी नहीं काका यह जेप नहीं किसी और गाड़ी की आवाज है बर्मा काटिक यही है यही है यही है जी मैं रेनू डिली से आया हूँ अच्छा आओ वेडिया आओ आओ ड्राइवर साबान रिकालो साबान हलो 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 जी मेरा नम कोपाल है मैं विजे का दोस्त अरे दोस्त क्या यह तो भाई यही असे भी बढ़कर है बहुत प्यार करता है विजे से जी विजे है कहां जी मुझे नहीं पता मैंने एरपोर्ट पे काफी रहा देखी फिर टैक्सी पकड़के आगए चलो अच्छा किया आप ठगए होंगे नादो के फ्रेश हो जाई यह फिर बात करते है हाँ काका इन्हें समझा दीजेगा अगर अंकल विजे के वहने पूछे तो वह है ना हाँ बैटी वह बिचारा विजे जुर किसी काम की वज़े से फस क्या होगा और सुनो आकर विकरम बाबु आएं तो उसे यह मत कह देना कि विजे तुम्हे एरपोर्ट लेने नहीं गया था देखिए आम सॉरे कि आपको आते ही जुट बुलवा रहे हैं नहीं कोई बात नहीं वैसे मैं यकीन दिलाता हूँ कि विजे ऐसा है नहीं वो जरूर किसी काम में फसाओगा भेसा हूजए आपके पास माचिसोगी कि ज़रूरूरूरुए अबसिए आपके पास माचिस होगी माचिस, आपको क्या यहां पनवाडी की दुकान दिखाए दे रही है, जो आप माचिस मांगने चले आए नहीं, कई दिनों से यह बड़ी लेकर घुम रहा हूं, इसको जलाना है, मेरे पास बाचिस नहीं है चलो, कोई बात नहीं, आपके सिग्रेट से बिड़ी जला लेता हूं मेरे पास सिग्रेट भी नहीं है गलती हो गई मुझसे, दरअसल आप इस चोकरे के उपर मुझसे मुझसे लगाए जुके हुए थे वाके आपके पास माचिस नहीं है SHUT UP! कर दो कर दो कर दो कर संच कर दो है बगवाण के लिए मेंस साब चिलाइये मत, जरअसर मैं यह समझा है इलकुल ऐसा ही था मैं अपना गर समझ के अंदर आए था वैसे यह आप ही का घर है वेजे साब अरे यह तो वाकी हमारा घर है यह नया शिकार को ने बैं डॉक्टर रेनू तो आप है डॉक्टर रेनू इतनी रात गये इस खिड़की से अंदर आने की वज़ा है आप है ची मैं समझी नहीं जाए आप अरे कहा कहा नहीं घूंडा मैंने एपॉल्ट पे डूंडा के सीथ फे नुदा फारियिट के प्लेन के टॉयलेट में ढूड़ा प्लेन के बास बास विजय सब समझ में आगए तू क्या समझा बे तू क्या बक्वास कर रहा है अरे रेनू समझ कर मैंने दो तीन लड़कियों को पकड़ भी लिया था मेरी किसमत अच्छी थी कि मैं बच गया अरे डाड़ी के दोस्त की लाड़ी को अगर कुछ हो जाता तो मैं क्या जवाब देता पर मैंने तो बहुत इंतिजार किया फिर टैक्सी लेकिया गई चलिए आप आतो कहीं सुबह का भूला अगर शाम को घर वापिस आ जाये तो इसे भूला नहीं किसकी बात कर अविजया है तू अपनी बख्वास बंद कर गोपाल मेरी आँखों के सामने पे प्लेंस घूम रहे है वैसे मैं रात की 11 बुझे तक आप के लिए इंत्सार करता अगर इतनी डाइटिंग करोगी तो हम दिवान साब को क्या जवाब देंगे जी पापा जानते हैं मैं ज्यादा नहीं खाती अच्छा ये बताओ कैसा लगा तुम्हें हमारा शहर अंकल अभी देखा का है अराम से खाओ बखे कहीं जाने की जल्दी है अचली अंकल शिकार जाना है का है का शिकार अभी तक डिसाइड नहीं किया जहां भी जाओ रेनू बिटिया को अपने साथ दरूर लिडा क्या हुआ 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 कुछ अरी इसको हमेशा अथी जल्दी क्यों लगी रहती है अंकल अच के शिकार कमें चल्दी जाना पड़ता है अर्ग रगाए सीमा है आसरी आम लीए तो कई लाव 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 भार मेंगे तरा लाव यार देख, तू सीमा को भूल जाओ, रेनू से शादी कर ले. गोपाल, मैं सिर्फ सीमा से शादी करूँगा. अकल से काम ले यार, रेनू में क्या खराबी है? पड़ी लिखी है, डॉक्टर है. खराबी है कि मैं उसे प्यार नी करता. कोई पागल ही होगा, जो डॉक्टर के साथ शादी करेगा. रात को अचानक घंटी बजी और वो गई किसी मरीज के पास, तुम बैठे रो उलू की तरह जख मारो. प्यार से उसकी तरफ हाथ बढ़ाया तो नब्स देखने लगेगी. दिल पर हाथ रगा तो दिल का दारा समझ कर हॉस्पिटल में भढ़ती कर देगी. मुझ खोला थर्मोमेटर अंदर और पता नहीं मूट खराब हो गया तो कहां कहां इंजेक्शन ठोक देगी. बखवाज बंद कर वेजे, सीमा कुछ दिनों के बाद चली जाएगी. उसके बाद सीमा के इश्क का बुखार उतारने के लिए, आपको नई शिकार के लिए फिस लेंगे. है ना? नई यार गोपाल, ये मेरी जिन्दीगी का असली और आखरी प्यार है, शिकार में. और फिर, जिस लड़की को मेरी यार गोपाल ने चुना हो, उससे मैं प्यार ना करूँ, क्या ये मुम्किन है? अरे, चला गया है. ए भगवान, उस गधे के नसीर में भी कोई लड़की लिखी होगी, कहीं तो होगी, मिला दे उसको भी इससे. झाले, तर मेड़की तंस का क्या चरूँ. है, कोपाल! कूपाल ने सल्चे को अरूँ क का में. बढल बच़्ी तूँ में सबस्थाल चरूँ चलिए तहां जहां आपका दिल चाहिए क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ मैं बहुत प्यार करता हूँ, उसके बिना मैं जी नहीं सकता मैं सीमा की बिना मर जाओं, मरे तुम तो खुश खिसमत हो, तुम्हे किसी की मुहमत मिली तुम्हे तो खुश होना चाहिए मेरी मदद परो, फ्लीज ठीक है, मैं अजी अंकल से कह जिती हूँ अजी नहीं, अभी अंकल से कुश मत कहना मौका आने पर मैं बता दूँ ओकी तैंक्यू, डॉक्टर रेन तुमने मेरी जिंदगी की बहुत बड़ी उल्चंत में करी यह अहसान में जिदी अहसान नहीं, मेरा फर्द है तु प्यार करने वालों को मिलाने से बड़ी खुशी कौन से होगी अचा पहले अपनी सीमा से तो मिलाओ हम भी तो देखें कौन खुश नसीब है वो रेली, तुम सीमा से मिलना चाहती हो हाँ, क्यों नहीं तो चले I'm sorry रेनु, यह है सीमा मेरी जिंदगी, मेरी जान और मेरी खुशी अच्छी है न? बहुत सुन्दर और सीमा, यह है मेरी तोस्स रेनु I'm sorry, डॉक्टर रेनु दीवान बहुत खुशी तुमसे मिलकर सीमा मुझे भी अगर जिंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी मैं चलती हूँ मैं आपको छोड़ देता हूँ? यकीन मानो सीमा तनाई में जब तुम मेरे पास नहीं होती तो यह फूल मुझे हमेशा तुम्हारी याद दे रहता है अगर जा से जब तुम्हारी यह लोगज़ देखे है यह लोगज़ यह लोगज़ इलिए अगर मैं यह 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 आप कबसे खड़ी हैं थोड़ी देर हुई बहुत अच्छे आठिस्ट है आप बस यह कुछ रंग बिखेर देता हूं कोरे कागस के सीने पर और कोरे कागस के सीने पर एक कलाकार की कलपना हमेशा के लिए मर हो जाती है पर एक बात समझ में नहीं आई वो कौन से यह अर्थी और डोली दो अलग-अलग ख्याल एक साथ जिन्दगी और मौत रात और दिन गम और खुशी यह सब एक साथ चुड़े हुए जिन्दगी के हार में एक साथ पर रोह हुए है ना आप हमेशा तो ऐसे नहीं होते कैसे इतने सीरियस शायद कुछ लमों के लिए अपना मुकट पहनना भूल गया था कितना फर्क है विजे में और आप वो कैसा आप अतने गंभीर सीरियस और वो कितने चंचल शरारती बिलकुल आपके इस तस्वीर की तरह अलग-अलग होते हुए भी एक साथ अच्छा ये बिताईए इतने मुक्तिलिफ मिजाज होते हैं भी आपकी दोस्ती कैसे हुए हमारी दोस्ती ये भी एक अजीब इत्तफाक है चार साल पहले मैं शहर में आया था भूख लगी थी एक रेस्टरान में दाखिल हुआ जहां पर विजे साब पहले से मौजूद थे कि ये अज़ JK झाल झाल के बढूतर दोक्टन कि प्रॉटन कि वे कि वे अधे बस्टों वे जब के वे फिस्टों मेल, अलो मिस्टर, ये सिक्रट को जाओ कहां बुजां भाज साब यहां कोई आश्टे नहीं है मेरे सिर पे आपके सर पर आप तो कोई प्राब्लम तो नहीं होगी कहीं आपका सर गंदा तो नहीं हो जाएगा मुझे तो कोई प्राब्लम नहीं लेकिन आपको प्राब्लम जरूर हो जाएगी मुझे भी कोई प्राव्ल्रम नहीं अठ्चा कर द कर दे, भुदर, कर दिए! कि अपने को शाना समसता है क्या अरे तू किस टाइब का इंसान है यार तू सैंविच का आप में मार का रहा हूँ अरे कुछ कर जाने देने यार तू इसका बाबा लगता है क्या थैंक यू मार आपालूंगा दरा को चोलूंगा नहींदे हुँआ प्राइब कर दो चाईड़ की अरे टांड़्ट वे यार तू अधाेब की अरे आज़्ट चाईड़का आप यार निवड़को रे तू आए ये तुसना बक्सर है यार्ट! आए ये तुसना बक्सर है यार्ट! ये तुसना ताजी में? आए ये तुसना आए ये शुकर करो कि तुम्हारी नादानी के वह इसे जान नहींगा इस बेचारे की! अगर इसे कुछ हो जाता ना, तो जिन्दगी भर जेल में बैटके चक्के पीस्ते! नाम प्रशन करते अपने माबाप का! कहा का रहने वाला है? किसका बेटा है? कितने परिशान हो रहे होंगा इसके घरवाले! भोश आ गया तुम्हें? अब इससे पहले कि तुम किसी हिंदी फिल्म की हेरो की तरह पूछोगे कि मैं कहा हूँ, मैं तुम्हें बताता हूँ! मेरी वज़े से तुम यहां तक पहुँचे! ठीक हो जाओ, तो जो सजा चाहे दे देना! हाँ, लेकिन सबसे पहले यह बताओ, कि तुम्हारा इस शहर में कोई रिश्टदार है, जिसे हम खबर कर सकते हैं? रिश्टदार? मेरा यह दुनिया में कोई नहीं है, मैं अजने भी हूँ! तुम्हारा कोई नहीं है? नहीं! सुना काका, जूट बोलता है यह इनसान, अरे जिसकी रगों में विजय वर्मा का खून भेरा हो, कहता है कि वो दुनिया में अकेला है, उसका कोई रिश्टदार नहीं है? हाँ, बेटा, इस नहीं गलती भी की, और तुम्हारी जान बचाने के लिए अपना खून भी दिया. तुमने मुझे अपना खून दिया? हाँ, भई, कम से कम मैं यह तो कह पाऊंगा, कि मेरा भी किसी के साथ खून का रिष्टा है. काका? हाँ, बेटा. हमारा यह अजनभी ठीक हो जाए, तो इससे इसका घर दिखा लिए. यह घर? मेरा नावकर भी मेरा है. सबसे बहुत सारा प्यार मिला. कितनी अजीब बात हाना, रेनो. कल तक जो मेरा कुछ नहीं था, वो आज मेरा सब कुछ है. अगवान करें, तुम दोनों की दोस्ती, हमेशा फूलों की तरह महगती रहे. यह चारों तरफ पहले हुए फूल देख रही हो? लेकिन कोई भी फूल, मेरे इस फूल से जादा फूल सरती है. छूट, तुम्हारी किसी भी बात पर यकिन करने को मन नहीं करता. अच्छा, तो फिर चुमन करता है, आब वही करें. भाई साब, अरे माचिस नहीं है हमारे पास, भगवान के लिए हमारा सिचा छोड़ दे. एक माचिस की तीली के लिए इतना चिलाने की क्या जरूरत है? नहीं है माचिस तो ना सही, मैं अपनी बीड़ी कहीं और जला लूँगा. कहीं कुछ दाल में काला है. Come on. काका, क्रबट हो गई, आगे वीचे पुछे मैं का था, सो रहा था, सर में दर्थ हो रहा था, और कहीं गई नहीं. Please, sorry. सो रहा था, जाग रहा था, सर में दर्थ था. यह, क्या हो गया इसको? काका, किदर है गोपाल? वो, वो उपर सो रहा है, बेटे. दर्थ के बारे सर पटा जा रहा था. तो अभी बाम लगा क्या है? बाम? उसको बाम की जरुएट नहीं, उसको बाम की जरुएट है. हुआ क्या, बेटे? काका, आज आप पिलकुल दखल नहीं देंगे. मैं उसकी ऐसी हजामत करूँगा कि वह साला सारी जिंदीगी याद रख लेगा. अरे सुख तो, यह बगवान ही क्या हो रहा है? बाम लगा के सोया, मैं तेरे को दिखाता हूँ. विजे, विजे, मुझे कुछ दिखा नहीं दे लो, विजे. अब भिखाय दिया? तो तेरा साला किराए का टटू पीच में आ जाता है. और कहता है, आपके पास माचिस है? क्या? पागल हो गया क्या? पागल तुने क्या, पागल तेरी मा, तेरी माचिस ने क्या. मैं बात तो सुन यार. तु अपने आपको समझता क्या है? तु उसकी रक्षा कर रहा था यार. रक्षा? किसकी? उस बिचारी सीमा की. वाट? तु उससे बचा रहा था मैं. तो क्या मैं कोई रक्षेश हूँ? और तु साला सत्यवान अपने आपको भगवान समझता है? देख, जब बात किसी बिचारी की इच्चे तक आजाएगी ना, तो भगवान बनके सामने ख़़ा जोँगा मैं. ओके देन. ठीके बेटा, शत्रंज तुने बिचाई है, मोरे तुने रखें और चाल भी तेरी है. देखते है कौन किसको मात देता है. मैं तेरे को सौका बहुत देता, बोल कितना लगाता है. देख, अपने वकाद सौकी तो नहीं है, पचासे तो बोल. जाल. देख देख कौन किसका उस्ताद है. सीमा. ये कोई वक्त है आने का? I'm really sorry. मैं माचिस खरीद ने गया था, देर हो गई. माचिस? किसलिए? पता नहीं कब इसकी जूरत पड़ जाए. विजय, तुम्हें वक्त का बिलकुल ऐसास नहीं है. तुम जानते हो कि मैं दो दिन में चली जाओंगी. और अभी तक तुमने कोई फैसला नहीं किया है, न? खलत सोचा है तुमने. मैंने फैसला कर लिया है, तुम कहीं नहीं जाओगी और हमारी महबत दास्तान बन जाएगी. येस, लैला मजनू की तरा, घीर रांजे की तरा, रोमियो जूलियट की तरा. बैठो चीप में. क्यों? अरे बैठो तो सही, come on. कमान, बैठो, बैठो. लेकर हम कहा जा रहे हैं? अमर होने के लिए. क्या? येस, सिमा मरने जा रहे हैं. वाट? तीरे चलाओ, तीरे चलाओ. बज़े, बोज़ौ. बोज़ौ, बोज़ौ। बज़ौ, बोज़ौ। बज़ौ, बज़ौ। कभी तु सिरिज रहा करो विजय, हर बक्त मज़ाख, हर बक्त शरारत, हाँ जिंदगी खुद एक शरारत का नाम है सीमा, मैं एक ऐसा शख्स हूँ कि अपने शादी के मंड़ पर भी कोई ना कोई शरारत करता रहूंगा मैं तुम्हे वहाँ भी चैन से नहीं बैठने दूँगा, जानती हो मैं क्या करूँगा नाराज हो गई तुम मूँ फेर लेती हो, तो ऐसा लगता जैसे जिन्दगी रूट कही हो भगवान न करे, अगर वाखी तुम मुझ से रूट कही तो मैं मर जाओंग एसी बाते मत करना तुम क्या समझते हो सीमा, कि तुम्हारे जाने से मैं खुश हूँ अरे मैं तु यूही मजाख मजाख में अपने आपको बहलाने की कोशिश कर लाथा सीमा मैं तुम्हारी कसम खाकर कहता हूँ मैं तुम्हारे बिना जी नहीं पाऊँ और मैं जल से जल तुम्हारे डाडी से मिल कर तुम्हे हमेश्या के लिए मांगण। हमेश्या के लिए सिमा। बाय साथ? तुम? ये लो माचिस का बंडल, और मेरा पीछा छोड़ो suburbs माचिस बंडल, माचिस का बंडल दे रहे हो मुझे। उस बदनसीब इंसान को जिसको कल तक कोई माचिस की तीली तक नहीं देता था। देखा प्रभू, कैसी है तेरी नीला, करदियाने मेरा विश्वास गिला। यह ज्यादा बखवास मत कर, यह माचिस का बंडल ले और फूर जाए यहांसे। मेरे जखमों पर नमक मत शिरको ओन एक इंसान, तेरी वज़े से मेरी बीडी पीने की आदत छुड़ गई। अब मुझे माचिस की जरूरत नहीं रही है। तो फिर कौन सी जरूरत तुझे यहां तक लेकर आई है। मुझे वक्त पुछना है, आपके पास घड़ी है। चलती है ने। इसलिए कैती हूं सीमा, अकसर ऐसा ही होता है इस उमर में, लड़का लड़की मिलते हैं, एक दूसरे को पसंद करते हैं, और जब दूर होते हैं तो एक दूसरे को भूल जाते हैं। किसी के लिए ये मुलाकात, एक तमाशा, एक खेल होता है और किसी की जान का रोग बन जाता है। वो मुझे शादी करना चाहता है। उसने अपने माता पिता से तुमें मिलवाया होगा। जी विजे का इस दुनिया में कोई नहीं है। मैं मंबए जाके अपनी पापा से बात करूँगी। और मामी से। जी, मामी तो मुझे बच्पन में चोड़कर भगवान के पास। I'm sorry, खेर, अपनी शादी में इन्वायट करना हमें मत भूलना। चल विजे, घर चले. अभी नहीं, गुपाल. यार, तु क्यों देवदास पना हुआ है। तेरी कहानी को दियन लग चुका है। सीमा जा रही। और अब तरह ये नाटक देखने वाला है कोई नहीं। ये नाटक नहीं है, गुपाल। तो समझ क्यों नहीं रहा। अगर सीमा चले गई, तो सब कुछ खत्म हो जाए। कुछ खत्म नहीं होगा विचे। ये पंची उड़ जाएंगे तो और नहीं आ जाएंगे। जिंदीगी खत्म नहीं होगी। नहीं जिंदीगी शुरूप कर विचे। रेनु आज भी तेरी राह देख रही। नहीं गोपाल, मुझे रेनु की नहीं, मुझे सीमा की सुरूद है। अगर सीमा नहीं होगी, तो मेरी जिंदीगी मौत से भी बद्तर होगी। तेरी कसम, गोपाल, मैं सीमा से वाकी प्यार करता हूँ, मेरा यकीन कर यकीन किया विजय तो फिर देर किस बात की है सीम अबे तक याई है जा जिंदगी के हर पल को समेट ले अपनी जोली में मुझे खत लिखना मुझे खत लिखना सब लोग आगे मैं तुम्हारे खत की रहा देखूगा ची कहिए विजय से कहिएगा कि उसकी पसंद हमें बहुत पसंद आए सीम बहुत अच्छी लड़की है और अब देर ना करे और शादी का पहला कार्ड मुझे भेजे आप से मिलकर बहुत खुशी हूँ मैं चलूँ पाई पाई आपका कोई खत नहीं है खत होता तो मैं खुट महाचा देता कोई खत नहीं आएगा विजय जूटा प्यार जूटे वादे बस कोपार ऐसी बद्वा मत देगार कोई खत नहीं आएगा विजय अपने आपको धोका मत दे सीमा ने तेरे साथ मजाग किया क्यों तुने क्या किया जिंदगी भर जूटे नाम जूटे अड्रेस जूटा प्यार जूटे वादे मादवे सपना कांता संत कुपार कुपार बेटे ये चिठी आई है ये चिठी आई है जी शुक्रिया विजय वर्मा जरूर किसी नए शिकार का खत होगा हम भी तो देखें मेरे प्यारे विजय सीमा बहुत दिनों के बाद खत लिख रही है चांती हूँ नाराज होके क्या करूँ पापा से बात करने की हिमत ही नहीं हुई खत लिखकर सारी बात बता दी और फिर खुशकबरी पापा मान गये बल्कि वो तुम्हें मिलने आने वाले थे और बिमारी की वज़े से नहीं आ सके खेर वो तुमसे मिलने आ रहे हैं 26 तारिक और उसी फ्लैट से वापस उन्हें मेरी पसन पर कोई इतराज नहीं बल्कि उन्होंने अपनी तरफ से पूरी तयारी भी कर ली है शादी का मुरत तक निकलवा लिया है इस महने की तीस तारिक एएपट पहुच जाना वही सफीद रंग का सूट पेंट कर डाड़ी पैचान जाएंगे और देखो, प्लीज मेरे पापा के सामने कोई शरारत मत करना वो दिल के मरीज है प्यार के साथ तुम्हारी, सिर्फ तुम्हारी सीमा वाव जे वर्मा, तुमने तो मुझे भी दुखा दे दिया मुझे लगा था, आग सिर्फ एक तरफ की है लेकिन यह तो बराबर किये अब देख, मैं तुझे क्या सप्राइज देता हूं मिस्टर विजे वर्मा जी, खन्ना साब हाँ, और तुम? जी, मैं विजे वर्मा तेखाम ने तुम्हें कितनी जल्दी पहचान लिया हमारी बेटी की चोईस बहुत अच्छी है जैसा उसने कहा था, तुम बिल्कुल वैसे ही निकले मैंने तो इस रिष्टे के लिए तुम्हें देखे बिना ही हाँ कर दी थी जीते रहो, जीते रहो बिटा अंकर काश मेरी भी माबाब होते तो आज ऐसा क्यों कहते हो बिटा अगर सीमा हमारी बेटी लगती है तो तुम भी हमारी कुछ लगे ना? जी उसका खत तो तुम्हें मिल गया होगा जी हाँ हमने शादी की तारीक पक्की कर दिये तुम्हें कोई एतरास्त ने? जी ने अंकर तो पर ठीक है जल्दी से बारात लेकर आ जाओ और अपनी आमालत ले जाओ गुड लग अच्छ जी अच्छ आख जी आय यूजै यूजै यह क्या हल बना रहा था बेट तो ठीक है ना? मैं ठीक है मेरा कोई खत आया गुपाल? हाँ आया तो था एक खत बंबे से बंबे से? मेरी सिमा का खत आया? नहीं एक इंटेव्य के लिए इंटेव्यू? हाँ, जॉब की अप्लिकेशन दी थी तो क्या तू अभी नौकरी करेगा? मुझे अभी तक गयर समझ रहा है नहीं, ऐसी बात नहीं है विजे तो फिर क्या बात है गोपाल? क्या ये सारी जायदाद, ये कारोबार सिर्फ मेरा है? क्या हम दोनों अलग है? ठीक है, मैं अपने खून से सब कुछ तेरे नाम लिख देता हूँ और क्या लिखेगा अपने खून से? मेरी तकदिर तो बहुत पहले अपने खून से लिख चुका है और करदार मत बना मुझे तो औरों की तरह मुझे छोड़ कर क्यू जा रहा है यार? अरे पगले चंद दिनों की तो बात है और वैसे भी नौकरी का तो से भान आ है मैंने सोचा इसी भान एक पेंटिंग एग्जेबिशन भी देखा हूँ ओ, गुड, तो कब जा रहा है तू? 29 तारीक बंबे यार कोपाल, सीमा भी बंबे में रहती है इत्फाक से अगर तू उससे मिलो तो उससे जरूर कहना कि मैं आज भी उसके खत की रहा देख रहा हूँ अगर मिली ते जरूर कहूंगा थैंक्स मेहंदी से लिख गुरी हाथ पे मेरे तो मेरे बल्मा का ना तू मेरे बल्मा का ना तो मेरे बल्मा का ना देखू मैं जिसमें उनका ही चेहरा हूँ दिन दो पहर सुब हो शाम दिन दो पहर सुब हो शाम मेहंदी से लिख गुई हाथ पे मेरे तो मेरे बलमा काना कुछ नहीं पापा? कुछ नहीं हुआ अरे इग्रास पानी लाना फॉरण पापा, क्या हो आपको? आप ठीक तो हो? बिल्कुल ठीक हो बैठा, बिल्कुल ठीक हो थेरी एक मिनिट, कुछ नहीं हुआ अंकल, अंकल कल दियाए, प्ली क्या हो बडे, इसी क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ, बस यहीं चक्कर सा आ गया था बिल्कुल ठीक हो मैं आ, वो मैं देखता हूँ तरह बैटे मेरा बैक तो मगगा ना? तुम भी जब देखो बच्चों कितना बस बच्चा मैं नहीं, बच्चे तुम बन रहे हो अरे मेरे होते हुए तुमें काम करने के क्या जरूरत है? अरे तुम कितना काम करोगे? क्यों नहीं करूँगा? तुम के समझते हो? वो सिर्फ तुमारी बैटी है मेरी नहीं? देखो, सीधी तरह आराम से बैटो, वरना हस्पिताल बिजवा दूँगा और बारात का सारा बंदोबस्त हो चुका है, तुम क्यों फिगर कर रहे हो? और फूल? फूल? जवाही राजा को फूलों से लाद दूँगा? तुदेख तो सही यार बिजवा दोरी पुत्र विनाएके ओं कजानन भूद गना इसे इतं पपत्त कर जन्मु अल जायन रच्णना तुमात्त रच्ण विनाष्टाल व्यात्त्तर शायर चुका कायज पंगिज़ा मैं एक ऐसा शखस हूँ, कि अपने शादी के मंड़ पर भी कोई ना कोई शराड़त करता हूँगा मैं तुम्हें वहाँ भी चैन से नहीं बैठने दूँगा, जानती हो मैं क्या करूँगा अब आप दोनों फेरों के लिए खड़े हो जाएए क्या बात है बेटा, कुछ परिशान से लग रहा तो पता नहीं का का, कुछ अजीब सा मैं सुसूर दरसल बेटे, तु गोपाल के बिना उदास रहने लगा है शायद भगवान कर एक गोपाल ठीक हो अंदर जाओ दूलेगा, जाओ आपका इंतिजार कर रही है जवाब नहीं विजय वर्मा की पसंद का तुम? यहां? विजय का है? विजय? यहां से बहुत दूर अपने घर में मैं जानती हूँ कि आप मजाग कर रहे है यह जरूर विजय की कोई नहीं शरालत है मुझे यकीन था कि वो कोई न कोई शरालत करेगा है न? सुहाग रात को दूलन के कमरे में दर्वाजा बंद करके सिर्फ उसका पती ही जाता है सीमा ठीका कोई दोस्त नहीं दूलन के सहेलिया और रिष्तिदार सिर्फ दूले कोई दूलन के कमरे का रस्ता दिखाते हैं किसी गैर को नहीं है ना सीमा अगनी के किर्थ फेरे सिर्फ दूला और दूलन लेते हैं दूले का कोई दोस्त नहीं नहीं शूहाग रात तुदुले की होती है. किसी और की नहीं ? नहीं THIS जूट है ! मेरी शादी वफ़जा से हुई है ! तुम्हारी शादी मुझ से हुई है ! अगनी के के घ्रफेरे मैंने लिये थे व्जे नहीं ! सफेर सूट पेचिय गया सा, तुम्हारे पापा से मिलने वृजे है नहीं ! उनने अशिरवाद भी मुझे दिआ, विजे को नहीं ! तुम मेरी पत्नी हो सीमा, विजे कि नहीं ! अंगे मैं तुम्ही अप्ना पती नहीं मानती ! तुम्हारे मानने न मानने से क्या फरक पड़ता है, क्योंकि समाज हमारे रिष्टेदार हमारे जानने वालों की नजरों में है, हम दुनों पती-पत्नी है भगवान के लिए ऐसा मत कहना, क्या बिगाड़ है मैंने तुम्हारा, क्यों मेरे साथ ये जुम किया, तुम तो जानते देना कि मैं विजय से प्यार करती हूँ, तुमसे तो मेरा कोई तालुक भी नहीं था, सिवाए उस इज़त के, जो मैंने तुम्हें विजय का दोस्त और क्या कर दिया तुमने गोपाल, क्या कर दिया तुमने तुमने तुम बहुत ठक गई होगी, खामका एक्साइटेड हो रही हूँ, ये सा बाते करने के लिए तु सारे जिन्दगी पड़ी है, सोचाओ और होगी है तुमने ऱस ओिया है, सिवाए यर जिन्दगjung āेसले है, सबस्तितर गोपने पारहाँ जिया है.. करते हैं... तेखो, मेरी बात आखरी बार कान खोल कर सुन लो, तुम्हारे लिए किसी किसम की एक्साइटमेंट भी अच्छी नहीं, चाहे वो अच्छी खबर मिलने से हो, या बेर बुरी है, अपना ख्याल रखो यार अब क्या खायर रखना है, अरे मैं तो एहसान मन्द हूँ इस दिल का कि अब तक धड़क रहा है, कम सकम बेटी की शादी तक तो साथ दिया, इसने अब कोई गम नहीं, बस कुछ दिन और जी सका, तो सब कुछ छोड़ चाल के तीरत यात्रा पर निकल जाओंगा, अपना सब कुछ बेटी और दामाद के नाम करके सब ठीक है, तो चल्दी आजा यार, यहां के लिए मन नहीं लगा, आ जाओंगा, नौकरी वौकरी का चक्कर छोड़ दे, मैंने वाकी नौकरी वौकरी का चक्कर छोड़ दिया, लेकिन, क्या हुआ, एक लड़की पसंद आ गई, क्या, लड़की और पसंद, मुझे यकिन नहीं हो रहा यार, तु गोपाली बोल रहा है न, कोई रॉंग नमर तो नहीं लग गया, अरे हां भई, गोपाली बोल रहा हूँ, तु मेरी तरह बेवकूफ मत बनना, लड़की का अता-पता ढूण लेना, ठीक है, वेरी गुड, मैं आ कर तेरी शादी की बात करता हूँ, अरे भाई, मैंने बात भी कर ली, और शादी भी, क्या बख्वास कर रहा है तूबे, दोस्तों के साथ मजा, मजाख नहीं कर रहा हूँ, वेजे, मैं हकिकत बता रहा हूँ, खा मेरी कसम, तेरी कसम, ओ मैं गोपाल, तु ने शादी कर लीं, काका, जली से सामान बान दो, गो तुआ तो सही, देखना क्या रिसेप्शन होगी तेरी ठीक है विजय, तैयार है न? ओके बाई अरे, क्या हुआ हमारी लाडली बीटिया को, रो रही है बेटिया तो परायाधन होती है उन्हें तो एक ना एक दिन अपने घर जाना ही पड़ता है अरे, तुझे तो खुश होना चाहिए तुझे मन चाहा पती मिला अब तो भगवान से बस एक ही प्रात्ना है तुझे इस जिंदगी की सारी खुशिया दे दे पापा, आपकी तब यह ठीक नहीं है न? वरना मैं आपको आपको छोड़के जाने का मन नहीं कर रहा है इसका वैसे मैं राद बर समझाता रहा कि आपको साथ ले चले लेकिन समझती नहीं अरे बेटा, मैं कहां बोज बन कर चलूँगा तुम्हारे साथ आप इसे कैसे समझाएं तु क्यों चिंता करती है सब नौकर चाकर है ना, कपूर है बलकि कपूर और मैंने तो साथ में तीरत जाने का फैसला किया है निकल जाएंगे हम कुछी दिनों में बस एक फर्स था कि तेरी शादी हो जाए सो हो गई, अब क्या है जिन्दगी के सब मकसद पूरे हो गए अरे हां बेटा, तुम्हारे टिकेट आ गए है चाहता तो था कि कुछ रोज रोक लो तुम्हें लेकिन जानता हूँ काम छोड़कर आयो कल सुबह 10 बजे की फ्लाइट है देख, तू सुनना पहले, सुन फूल यहां से लेकर वहां तक लगाओ मेरा दोस्त गोपाल आ रहा है जल्दी करो अरे सुन तो आप लोग बादें ही करेंगे है काम भी करेंगे अरे तू मिझेली कर यार आप लोग क्या कर रहे है फूल लगा है साब अरे बेटा तू तो पी ले तू जा, अफो, अरे तू खुद पीले यार, तू जा, वहाँ जाकर पी, अरे बेटा, तू कुछ और तो खा ले, काका गोपाल को आने तो सब मिलकर खाएंगे, बड़ा जिद्धी है, अकेला सिंग, मैं यह टोक्री लेकर तेरे सर पर मारूँगा, मैंने बोला कहा रखने को काका, कमरे में? तो यहं कया कर रही हा यार, तू लेजा, लेजाताउ साफ! काका, पाल की तो बजे कीह, दो बजे की, लेट तो नहीं है? आइज, बिलकुल नहीं सही टेम पर है कर दो वजे हैं तो गाड़ी भी गई सब कुछ हो गया तू हमें भी परेशान कर रहा है खुद भी परेशान हो रहा है तू आराम कर बस जा अरे आराम हराम है काका लेकिन एक बात मुझे समझ में नहीं है क्या गोपाल ने मुझे हैपोड क्यों नहीं बुलाया अब ये बात है तुम दोने जालो मुझे नहीं मालूम आ गया आ गया मुझे अभी तक यकीन नहीं हो रहा कि तुमने शादी कर ली गोपाल और शादी पत्थर जैसा इंसान पिगल जाएगा ये तो चमतकार है अरे यार हम भी तो देखें उस चांद को किसने सूरज बनकर हमारे दोस को मौम की तरा पिगला दिया या नहीं तो अंदे चल के देख क्यों भाव खा रहा है क्या जिस सूरज ने तेरे पत्थर जैसे दोस को पिगला कर मौम का बना दिया सोच उसकी रोश्णी में इस मौम की पुतली की क्या हलत होगी भाव बनके भाव से उड़ियाएगा तू चल तो अंदे चल के देख ताकि कुछ संभालने वाला तो हो तुझे आई ना आईये आईये घर में दाखिल होने से पहले क्या-क्या रस्मे होती हैं यह तो मुझे पता नहीं लेकिन शायद भगवान के आश्रवाद से बड़ी है और कोई रस्म नहीं चल चल तो अंदर जाओ एक मिनिट आईये आईये भगवान को परणाम करें चलिए देख कोपाल मैंने तेरी खातिर घर को क्या सजाया मैंने सोचा कि आज तू आएगा तो मैं बहुत जगरूँगा तेरे साथ पिर यह सोचकर माप कर दिया कि आज लेकिन तू भी कमाल करता यार शादी कर लिए किसी को खबर तक नहीं दी दोस्त भाई यार किसी को नहीं बताया चट मंगनी और पट दिया अरे यार तुमने ने मेरे बार में कुछ बताया भी कि नहीं सोची होंगी कि पतानी कौन इतनी देर से बते मकसद बखवास कर रहा है चुप होने का नहाम ही नहीं ले रहा और अब मैं चुप भी कैसे रहूँ ऐसे खुशी के मौके पर अरे मेरा बस चले तुम्हें दुनिया को चिलना के बता दू कि मेरे दोस्त की शादी हुई नहीं नहीं अब यह आपका कमरा नहीं मेरा है और मेरा कमरा आप लोगों का है अबे मेरा मू क्या देख रहा है चलना यार और बैसे भी मुझे केले को इतने बड़े कमरे की क्या जुरूत है दुले साब मैंने आपके लिए क्या सप्राइज तयार किया है जरा चल के देखे तुसे विजे तुने तो नक्षाई बदल लिया कमरे का यह तो पता नहीं तुझे अच्छा लगा अगर किसी चीज की कमी हो तो क्या देना नहीं विजे सब ठीक है अरे यार इन्हें बैठने के लिए तक है बैठे ना अरे कोपाल अब तो दिखा दे चैरा अपनी दुलन का हटा दे घुट इतना हक तो तुझे भी है जाए काम तु खोदी कर ले मैं हटा दू तु माइंड तो नहीं करेगा बिलकुल नहीं लेकिन ज़रा संभाल कर फिर ये ना कहना कि हमें ख़बर नहीं हुई ओके दैन मेरा नाम विजे है गोपाल ने बताया होगा वो मेरा दोस्त भी है और भाई भी तो इस नाते मैं भी आपका कुछ लगा अफसुस सिर्फ एक बात का है काश इस घर में कोई औरत होती मा बहन या भाबी तो वह आपके आने पर तमाम रस्में पूरी करती जो मैं नहीं कर पाए खेर यह तो मेरी बदकिसमती है और गोपाल की लेकिन एक बात की खुशी है जब मेरी शादी होगी तो मेरी रस्में पूरी करने के लिए कोई तो होगा आप बुजर्गों से सुना था कि जब नई दुलन घर में दाखिल होती है तो घर वाले उस लक्षमी को घर की चावियां सौंक देते मैंने भी यह चावियां इखटी किया पथा नहीं कौन सी चाविय कहां लगती है आप इनके ताले खुद ही तलाश कर लीजिए क्योंकि आज से आप ही इस घर की मालकी हैं आपके हुकम से यहां दिन होगा आपके लोगा न रात होगा है इसलिए मैं यह हक रखता हूं कि आज आपका यह घुंगट उठा कर देखों कि मेरा यार को पाल सुरज को लाल जोड़े में खैद करके कैसे लाया है हाँ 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 अरे इडियेट यह था वो सूरज जिसे तुले कर आया है मेरे लिए मुझसे मजाग किया नौकरी का जूटमूट का बहाना किया मेरे लिए जिमा इसे कहते हैं दोस्ती और इसे कहते हैं यारी तेखा कहां से तलाश करके लाया है तुम्हें मैं तो सोचता था कि मेरे गम और मेरे जखमों का किसी को एसास नहीं अरे मैं तो कर्जदार हो गया हूँ अपने यार की यारी का तु महान है कोपार इतना एसास था तुझे मेरे दर्द का सिमा ये इनसान नहीं इनसान के रूप में देफता है अरे इसके चरन चुओ इसकी पूजा करो तु तो अपना भी गुरु निकला यार तुने मुझे माद ले दी अब मैं जिंदगी में तुझे कोई शर्त नहीं लगाँगा तुने मुझे हरा दिया दोस्त सिमा को मेरे पास लाकर खरीद लिया है तुने मुझे विजय एक मिनिट पहले तु मेरी पूरी रुख मत गुपाल मुझे कहने दे मन का गुपार निकल जाने दे आज मैं कितना खुश हूँ मेरी जिंदीगी की सबसे बड़ी खुशी है तुने मेरी जोडी में डाल दी। विजय तुगलट समझा विजय怎麼 को मैं तेरे ले नहीं अपनेले लाया हूँ सिमा तेरी पतनी नहीं मेरी पतनी है नाटक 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 अब तो कुछ भी बोल गोपाल विजय सच्चाई समझ गया सच्चाई कि जिस आयने में तो अपनी महबत को तलाश कर रहा है वो एक फरेब है अगर तुझे मेरी बात पर अकीन नहीं तो सिमा से पूछ लो किस की पतनी है तेरी या मेरी सिमा बता दो इसे सिमा नहीं यह चूट है सिमा कह दो कि तुम दो रहना मजाग किया है कह दो कि तुम सिर्फ मेरी हो कह दो कि तुम सिर्फ मेरी हो सिमा नहीं पहकोपा की पदली हूँ पूर्ट मुझे भ्याकर लाया है विज्रे, क्या हो तुझे? कुछ नहीं देख मैं नहीं जानता तो सीमा सी इतना प्यार करता है मुझे लगा कि तेरा कोई खेल है और सीमा मुझे पसंद आ गई उसका दिल तूटने से पहले मैंने उसे शादी कर ली देख कलती मेरी है और मैं अब भी औरी सीमा तुसे तलाख नहीं यार तुने जो कुछ पी किया ठीक किया मैं तु मसा कर रहा था कुडला कुपार पुटे, सीमा यार, जार वीचे आजी सुशी के मोके पर कुछ फोजाए जार, काने मीजे? अबें दे, वीजे उदे रहे हाँ हाँ, वीजे, आज असमे उल्फत भी है, मौका भी है और दस्तूर भी, क्यों? ने, गोपाल, आज मैं नहीं गाऊंगा अगर क्यों? क्योंकि आज मुझे इतनी खुशी मिली है कि मुझे लफजों की कमी पड़ गई अरे, हमारी शादी और विजे का गाना नहीं? ना मुंकिन, आज मैं आवाज में तेरा साथ दूँगा तू साज में मेरा साथ दे कुछ ऐसा रागगा कि तेरे दिल की बात मैं आपने जुबां से कैसको मैं दिल की दिल में रखता हम बत यही मेरा दोश है मैं दिल की दिल में रखता हम बत यही मेरा दोश है जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है मैं दिल की दिल में रखता हम बस यही मेरा दोश है जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है मैं अपनी कहानी कैसे कहूं उसमें तेरा नाम दियाएगा मैं अपनी कहानी कैसे कहूं उसमें तेरा नाम दियाएगा गर होगी मेरी दुत्वाई तो दर तेरा भी जुख जाएगा अंजा में मुहाबत क्या होगा ये सोच के मैं धबराता हूं तू ना मुझे पहचान सका बस इतका मुझे अंग सोच है जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है में दिल की दिल में रखता हूं पस ये ही मेरा दोश है जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है जिसमें जितना प्यार है जितना वो खामोश है मुझे में कितनी बेचैनी है मैं काश तुझे बतना पाता मुझे में इतनी बेचैनी है मैं काश तुझे बतना पाता जाहत के सारे शखनों को मैं काश तुझे ना पाता मैं अपने से पागल को हर बार यही समझता हो माना मत होश है प्यार मेरा लेकिन मुझे तो होश है माना मत होश है प्यार मेरा लेकिन मुझे तो होश है जिसमें चितना प्यार है इतना वो खामोश है जिसमें चितना प्यार है इतना वो खामोश है दिल की दिल में रखता हूँ पत ये ही मेरा दोश है जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है उतना वो खामोश है उतना वो खामोश है मुझे मानना ही है तो अपने हाथों से मेरा गला घुट देते ना लेकिन बगवार के लिए मुझे इस घुटन से निकाल दो गोबाल मुझे जाने दो मुझे जाने दो प्लीज मुझे जाने प्लीज से निकाल वो खामोश है झाल झाल याघ बाल में बाल बाल प्रेश अब इन सब चीजों को यादे बना के रखने से क्या फाइल है बड़ा अच्छा लगा कि तू बदल गी और रही बात इस दस्वीर की इसकी हाँ कोई ज़रूथ ने ये सामने रहेगी तो तुर्जी डिस्टाब भी करेगी लेकिन इससे भाड़ेंगे इसकी जगा बदल देता है इससे मैं आपने कमरे में ले जाता हूँ ठीक है गुद नाइट ले बेटा जूस मी ले थैंक्स काका कितना बदल गया है बेटा तो कल तक तो अपने काम के बारे में सोचना भी पसंद नहीं करता था और अब अब सिपने काम के बारे में ही सोचता है पकड़ लिया देखा सीमा मैं कहता था ना रोज सुबह सुबह कहीं खिसक जाता है क्यूं साब हमसे कोई गलती हुई है कोई भूल हुई है नहीं तो तो फिर यह चक्कर क्या है तुम हमसे भाग क्यो रहे हो अरे अगर शादी केस का मतलब यह तो नहीं कि दो इंसानों को परिंदों की तरा पिंजरी में बंद कर दो ना खाने पर मुलाकात ना नाश्टे पर दर्शन इसलिए आज हमने यह फैसला किया है तुम्हें पकड़ेंगे तुम्हें हमारे साथ चलना होगा क्यों ठीक है न विजय कहां अरे भाई घूमने फिरने भार खाना खाने देखो सीमा तो विचारी बोर हो गई तुम्हेंने सोचा अगर तुम साथ रहोगे तो इसका दिल लगा रहेगा है ना चलिए चलो चले चलो बीच में बैठिये क्या हुआ क्या हुआ क्यों सीमा बैटर बैटर चलो बीजय चलो बीजय क्यो जिन्दगी भी कितने कमाल की चीज है अब चाहिते कला तक हम ऐसे बैठा करते थे लेकिन रिष्टे कितने अलग अलग तै कहां जाने मेरे ख्याल से वही जातुम सीमा से पहली पार में लेतिते सीमा, यह वही जगह ने जा तो विज़े से पहली बार मिली थी लगना बन के क्या नाटक किया था इसमें उस दिन मैं इसे पचास उबे की शर्थ भी आ रहा था वो मोडुसाइकल रेस की कहानी, टांग तूठना, वाइलेन बजाना, गीत लिखना अब कर जाना है अब, चलते हैं वही पुरानी जगह ब्यूटिफूल, क्या जगह है चांती हो सीमा, यह विज़े की फेवरिट जगह है यह अक्सर यहां के तैरा करता है अरे, मैं भी कितना पागल हूँ, यहां ही तो सारा नाटक हुआ था विज़े फूल में कूदा था और चलाया था, बचाओ बचाओ फिर बचाने वाला भी डूब गया था और तैरने वाला भी चलो गुपाल, घर चलते हैं घर? इतनी जल्दी? अरे यार, आभी तो मजा आने लगा है विज़े विज़े वो गाना सुना ना? मुझे याद नहीं याद नहीं? अरे यार, तु तो किसी भी लड़की को देखे शुरू हो जाता था गाना, सीमा भी तेरा साथ देगी हैना सीमा? मेरा मन नहीं है क्या यार, मैं इतनी मेहनद कर रहा और तुम लोग साथ ही नहीं दे रहे अच्छा ठीक है कुछ देर के लिए यह माल लेते हैं कि तुम वही परानी प्रेमी का हो और तुम प्रेमी, और मैं तुम्हार दोस गोपाल ओके, कमोन सीमा चलो खर चलते है रो रही हो अर इतनी मुश्किलों के बाद खुशों के पल हमारी मुठी में आये है इन्हें समेट लोसी मा औरना रेत के तरह मुठी से पिसल जाएंगी विजे क्या है विजे, कम से कम तुदोगा वाकी वो कीट मुझे याद नहीं है, कुपाल मगर मुझे थोड़ थोड़ा याद है हाँ सनम ये प्यार ही तो है कुपाल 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 कुपाublik विचे कुपाँ कुपाँ कुपाल विचे विचे I love you Sima I love you, Sima I love you, Sima I say I mean, I guess, you know, Bhagwan अपने दोस्ट की पत्णी के बारे में विजय तुम्हे आनी यह अना चाहिए था मेरा कोई गसूर नही है, विजय मेरा विश्वास करो मैने तुम्हे खत लिखा था एह पर पर ड्याडी से मिलने के लिए तुम्हे बोलाया था कि मुझे क्या मालून था कि मेरे साथ क्या होगा मेरा कोई कसूर नहीं है विजय सारा कसूर गुपाल का है गुपाल ने मुझे धोका दिया है विजय मैं तो शादी के मंदब पे भी यही सोच कर खुश होती रही कि मेरी शादी तुम से हो रही है तुम मेरी पती हो मेरे आज तक गौपाल को अपना पती नहीं माना मैं तो अभी यहीं दोचती हूँ कि तुम मेरे पती हो तुम मेरे पती हो Cannon सीमा! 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 वा विज्ञे, वा क्या बात, यह बर्चात और तूफानी राप सब कामौशी से सो रहे है लेकिन इश्की आग में जलने वाले दो परेमी क्यों? सच्चाई कर सामना कहने की हिम्मत नी तुम्हें? तु जो सोच रहा है वो सच्चाई नी है यार मेरा यकीन कर क्या मैं अंधा हूँ? कैसे कर लो तुम्हारा यकीन? अगर तुम्हारी पत्नी कमरा छोड़के अपने पुराने आशिक के कमरे में जाए तो क्या करते मेरा यकीन? हाँ? जरा सोचो अगर आएने में अपने सूर्ते देखोगे तो चेहरे पे सिर्फ गुना यी गुना नजर आएंगे प्योशी के इंजेक्शिन का क्या फाइदा उठाए तुम लोग ने? नफरत हो के तुम दोनों से तु इस वक्त ठीक से नहीं सोचा यार कोपाल मुझे तेरे प्यार और तेरी दोस्ती की कसम यहां किसी ने कोई पाप नहीं किया अगर हमारी दोस्ती का जरा सा भी ऐसास बच गया हो तो मेरा यकीन कर पस अरे इडियट मजाग भी ने समझता जरा सानाटक किया और बरदाश्ट नहीं हुआ और हमें देखो क्या-क्या बरदाश्ट कर लेते हैं श्रीमती जी आपको मालूम है कि आपके पती की तबेत खराब है और इस वक्त आपको अपने पती के कमरे में होना चाहिए था ना कि अपने पुराने प्रेमी के कमरे में है ना चलता हूँ बचे गुद नाइट कर ठीमती गुद लेक कर लाइट कर दीमती कर दीमती कि यह रेनू, कहने को तो बहुत कुछ है, लेकिन शायद इस वक्स ज्यादा नहीं लिख सकूँगा, बस यूं समझ लो, कि चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा है, और तुम एक उजाले की करन, अकेला हो गया हूं, और तुमारी जुरूरत है इस वक्त, फरान आजाओ, लाफ धर कुछ शयाद कि ईने इस वक्त, अ मुड़ाद मोटलीं, लुमारी हुईर कर वक्त, भाहला, जो कर से घुमार। झाल झाल जवाब नहीं विजय साब का सप्राइज हर बात में सप्राइज खत पढ़कर तुम्हें डर ही गई थी अब समझ में आया शादी नहीं बुलाए ना इसलिए सप्राइज देने बुलाया है तुम्हें बहुत मुबारक हो शादी बहुत-बहुत मुबारक हो भगवान करे तु So happy for you. तुम्ही धोका खा गई न, Renu? मैं बिचे के नहीं. गोपाल की पत्नी हूँ. मेरी शाधी बिचे से नहीं. गोपाल से हुई है. क्या? मुझे धोका दिया है. मेरी साथ धोका हुआ है. किसने थिया तुझे धोका? बिचे ने? नहीं. गोपाल ने? गोपाल ने? गोपाल ऐसा भी कर सकता है उसने तुम से दोगा किया ये जानत para के तुम उसके दोस्स से प्यार करती हो उसने अपने दोस्स विजे से धोका किया कि यदिन नहीं आता चो शक्स इतनी उची-उची बाते किया करता था वो इतनी जलील और गिरीवी हरकत भी कर सकता है यही नारे नूँ क्यों किया तुम दे ऐसा क्या विगाड़ा था इन प्यार करने वालों ने तुम्हारा अरे इस मासूम ने कौन सा पाप किया था क्या जवाब दिया है अपने दोस्त की दोस्ती का कि अरे जिस दोस्त ने अपनी रगों से खून निकालकर तुम्हारी रगों में जिंदगी भरती तुम्हें उस दोस्त को जीते जीम माट आला नहीं रेणू विजय के लिए मौत की नहीं जिंदगी की दुआ मांगो मैंने हमेशे उसका भला चाहा है उसकी सलामेति की दुआ माँगी मैंने देखा, कितनी लंबी उमर है मेरे दोस्की चांतियावीजे, अभी आभी तुम्हारे ही जिकर हो रहा था तुम कब आई? अभी खाना खाया अरे भाई, तुम्हारे तु इंदिजार हो रहा था काका जल्दी से खाना लगाओ आज बहुत दिनों बाद सब साथ मिलकर खाएंगे लाओ यह लो बेटा क्या बात है काका आज आपके बहुमार साथ खाना क्यों नहीं खा रही नहीं आज वो नहीं खाएगी क्यों क्योंकि वो बेचारी भूल गए थी कि आज करवा जाओत का बरत है अच्छा मैंने उसी याद दिलाए कि बेटी अपने पती की सलामती के लिए रख ले तुम लोग खाना खाओ कितनी अजीब बात है विजय कभी कभी पती के नाम से कितना कंफ्यूजन हो जाता है ना क्या बात है पेट भर गया मेरा भी पेट भर गया पता नहीं आजकल भोकी नहीं लगती मेरा भी को देखिया ना तुमने रेनु रोज यही तमाशा होता है मैं थंगा चुकी हूँ मैं बारे क्यों नहीं जाती नहीं इसी बार रेनु मेरी जिंदगी अब जहनूं बन गई है विचे को बचा लो सिर्फ तु मुसे बचा सकती हो मुझ पर यह साथ कर दो रहे हूँ चीज़ Good morning Good morning क्या हुआ यह फूल अच्छा है ना? इसे निकाल दो प्लीस क्यों? ओ, अब समझे यह फूल तुम्हें सीमा की याद दिलाता है न? भगवान के ले रेनू भगवान तो मैं तुम्हें समझती थी विजय तुम्हें एक देवता समझती थी सोची थी कि तुम इंसान होकर भी इंसानों से कही उच्छे हो एक ऐसा इंसान जो अपनी जिंतगी अपनी मुहबबत किसी और को सौंप कर भी शान्त था अपना सब कुछ खोकर भी खुश था कल तक जिसकी पूजा करने का जी चाहता था वो तो एक कमसोर सी मूरत निकला मेरी जांच की कसौंटी पर तो तुम खोटे सिक्य की तरह निकले अपने दोस पे की हुई महरबानी जिसे हम सब तुम्हारे कुर्बानी समझ रहे थे तुम्हारे खोटकर्षी निकले यह सच नहीं है रेनो सच क्या है विजय क्या यह सच नहीं कि तुम्हें सीमा को इस घर में गोपाल की खातिर नहीं अपनी खातिर रखा है नजरों से प्यास बुझाली तो क्या फर्क पड़ेगा प्यास प्यास मुझे माफ कर तुर प्लीज मैं वादा करता हूँ मैं फिर कभी तुम्हें शिकायत का मोका नहीं दूगा कभी नहीं मुझे तुम्हें कोई शिकायत नहीं देजय वालती मेरी थी मुझे माफी तुम मुझे मांगनी चाहीं I'm sorry Good morning kids Good morning uncle Good morning uncle What a surprise Exactly और हम भी चाहते हैं कि हम उन्हें एक surprise देदे 19 को वा जाएंगे 20 एक को तुम्हारी मंगनी के खबर देदे तो बिट्या क्या मर्जी है तुम्हारी यह सर जुकानी का मतलब हाँ है यह ना जैसे आपको अच्छा लगई uncle और विजय बेटे तुम्हारी क्या राह है आपकी जो मर्जी uncle वही मेरी Good इसका मतलब है कि मैं दीवान साहब को मंगनी की खुशखबरी दे सकता हूँ इसका मतलब है कि मैं दीवान साहब को मंगनी की खुशखबरी दे सकता हूँ कर दो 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 मुई कर ड मुई कर दो कर ड हाज पराह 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 ड हम अ गोपार को बचालो, प्लीज, रेनू! गोपार, फोरण विजे को फोन को रो, इंजेक्शन के लिए, हलो, हलो विजे? पिजेक्शन के लिए खे विए dissल्स , इंजे खोन के लिए के लिए जराक MARY बचर खे, गोस्क्योम्ग पिजेक कि लिए खिती ही kे लिए। बड़ो ही! कुपाल, सब ठीक हुज है, मैर थसलिया, खा रहे गहता, यार, बहुत देल लगा दी तेरी दवा तलाश करना था दवा? तु भागवान को बहुत मानता है, तु मैंने सोचा, तु हाँ मांगने गया होगा कि यह उपरवाले, जल्दी से मेरे दोस्त गोपाल को फर भुला ले गोपाल, तक तु सीमा से शादी कर सके है, न? यह तू क्या कह रहा है, यार? क्यू कर रहा है यह सब? क्यू हमारी दोस्ती और विश्वास के माथे पर, तो मत का यह कलंक लगा रहा है नफरत की वो कौन सी आग है, जिसमें हम सब एक साथ जल रहे हैं हमारे दर्मियान वो कौन सी काँच की दिवार है, जिसमें से हम एक दूसरे को देख तो सकते हैं मगर चू नहीं सकते हैं इस घुटन से भारा दोस्त, शक और नफरत के चश्मे को अपनी आँखों से उतार भेग अपने चाहने वालों को एक बार फिर से पहचान उगल दे अपनी आत्मा पर पड़े हुए उस जहर को गोपाल, मैं वो सारा जहर अम्रिद समझ कर पी जाऊंगा बोल यार, तिरी बीमारी का इलाज यही है, बोल कह दे अपनी मन की बात, कह दे अपनी मन की बात ठीक हैता है तू आज ही मुझे कहना है, और आज ही तुझे सुनना है तू किसी रूपा नाम की लड़की को जानता है रूपा, हाँ रूपा, यही तो नाम था उसका, रूपा, रूपा एक बार एक बार प्यार से तु बोल, प्यार से तु बोल मेरे यार जब एक लड़का किसी लड़की से मिले, उसे हो जाता है त्यार वो मूसे तो कुछ भी न कहे, पर दिल को यह कहता है या रूपा, तु उसे कैसे जानता है, मैं कैसे नहीं जानूगा उसे उसे अगर खराश पे लगते तो मेरी कलेज में दड़ारी पड़ जाती वो उदास होती, तु मन करता सारी दुनिया के ऐसी चीन लूँ वो रूटती न, तो मेरी जिंदेगी रूट जाती मैं उसे कैसे नहीं जानता विजये, वो मेरी सिंदगी थी मेरे वजूद का एकलोता हिर्सा थी वो मेरा अपना खोन थी मैं उसे कैसे नहीं जानता विजये वो मेरी अपनी बेंथी कोपाल और तू मुझ से मेरे संबन की पैचान पूछ रहा एक मामूली सा इंसान था मैं लेकिन अपने आपको दुनिया का सबसे खुशनसी भाई समझता था एक ही जुनून था मेरा कि अपनी बेहन की डॉली को कांदा दू अपने लाट प्यार से उसकी खुश्यों को पूरा करता रहा अपनी मेहनत और पशीनी की कमाई से उसके दहेज का सामान बनाता रहा अपनी सीता जैसी बेहन के लिए डूनता रहा मैं भी किसी एक राम को तेकि नजर लग गई नजर लग गई मेरी बेहन को शायद मेरी अपनी नजर लग गई मेरी गुडिया को उसकी सहलियों के जिद के आगे मैं हार गया और भेज दिया उसे गंजाने शहर में जहां कोई राम नहीं रहता था उस मासूम सी कली को वहां भेज दिया जहां एक भवरे कुपल उस दिन उस भवरे का नाम दीपक कन्ना था यही नाम बताय था तुने उसे विज्जे हां ताही खत लिखे लेकिन किसी खत का जवाब नहीं मिला और मिलता भी कैसे अड्रेश जो गलत दिया था तुने मेरे स्वर्ग जिसे घर में तुने आग लगा दी और तेरा लगाय वह फरेब का पौदा उसके अंदर धीरे धीरे बरता गया उसकी यही महबत उसके लिए रुस्वाई का सामान ना बन जाए लुपा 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 मेरी बेहन ने आत्मात्या कर ली नहीं हाँ विजय तुमने मुझसे मेरी जिंदीकी की सबसे प्यारी चीज़ चेहन ली तुमने मुझसे मेरी भेन चीन ली नहीं, उसकी चिता के साथ मैंने उसके दहेज और अपने घर को भी आग लगा दी उस आग को नफरत बना के तुम्हारे शेहर में चला आया ये सोचके कि मैं तुमसे भी तुम्हारी भेन चीन लूगा लेकिन कुद्रत ने मेरे साथ फिर मजाग किया मेरे दुष्मन की कोई भेन ही नहीं थी जिसे मैं मारने आय था उसने मुझे जिन्दगी दी अपनी रगों से खून नी चोड़कर उसने मेरी रगों में भर दिया कुपाल जिसका मैं नाम और निशान मिटाना चाहता था उसने मुझे जिन्दगी दी जिससे मैं नफरत करता था उसने प्यार और महबद निछावर की लेकिन जब रूपा की चिता मेरे सामने आती तो मुझे तुझे नफरत होती और मैं इंतिजार कने लगा उस दिन का जब तेरी जिन्दगी में को आएगा जिसके बिना तू जिन्दा नहीं रह पाएगा और एक दिन सीमा मेरे उस खुआब की ताभीर बनकर मेरे सामने आई लेकिन मैंने क्या गुना किया था गोपाल सदा मुझे क्यू दी तुमने कील मेरी चाथी में क्यू ठोकते रहे तुम बोलो तुमारी तो रक्षा की है मैंने और नहो सकता था कि तुम भी मेरी भेन रूपक मैं तेरा गुनिगार हूँ मैंने तेरी सारी खुशिया लूटी थी सजा मुझे दे गोपाल जी भर के सजा दे यही तो नहीं कर सकता विजय एक दोस बन के तुझे मार नहीं सका और एक बाई बन के तुझे माफ नहीं कर सका इसलिए मैंने तुम्हारी जल्म और अपनी जिन्दगी के एक मायार मुकरर करती जिस दिन से मैंने सीमा से शादेखी, मैंने एक ऐसा जहर खाना शुरू कर दिया, जो हादमी के जिसम को चली कर देता है, और जिसका कोई लाज ने, ये तुन्हे क्या क्या, मैं आखरी डोज ले चुका हूँ विजे, नहीं कोपाल, मैं जानता हूँ, मैं कल की सुबा नहीं द दे सकता दोस्त, मत कहा मुझे दोस्त, आज कुछ मत कहा हूँ, मैं जा रहा हूँ, मुझे, भी गोपाल, तू नहीं जा सकता, तू नहीं जा सकता मुझे जोड़कर, गोपाल अगर तू मुझे जोड़कर चला गया तो मेरा सब कुछ जिन जाएगा, मैं अपना सब कुछ ल अगर तुझे कुछ हो गया, तो मैं जीते जी मर जाओंगा, नहीं यार, भगवान के लिए मेरी जिंदगी ले ले, भगवान के लिए मेरी जिंदगी ले, मगर ऐसी मौत मत दे, जो मौत से भी बत्तर हो, तु अक्यला नहीं विजे, तुम्हारी अमानत, घंगा के दर पावि मेरे बस, कुपाल, सीमा, सीमा, तु आदा कर विजे, तु सीमा को अपना लेगा, नहीं, मेरे मन का बोच, मेरे मन का बोच हलका हो जाएगा, यार, मैं रूपा के सामने मुझ दिखानी के लायक तो हो जाओंगा, उसे कह तो सकूँगा, कि कुद्रत और प्यार के संबन तु वादा कर, तुझे तेरे कौपाल की कसम, तु वादा कर, मैं वादा करता हूँ, मैं वादा करता हूँ, कौपाल, मेरे मन का बोच हलका हो गया, तु मुझ से नाराज तो नहीं, नहीं, कौपाल, मेरे तस्वीर का ये रंग तुझे पसंद नहीं होगा, आज ही तो असल को पहचाना है तो फिर में ने रूपा बनके मुझे माफ करते न माफ करते मुझे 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 कुछ दिखाए नहीं तरह विजे नहीं यार मुझे आपनी पहों में समेट ले मैं तेरी पहों में मननना चाहता हूं यार कि अगोपाल के चले जाने से बीते हुए कल का एक संबंद तूट कया लेकिन एक और नया संबंद शुरू हुआ परैश्यत के बोज से ठके हुए विजेवर्मा का ये आलम है कि फूलों से तालुक कब तो है मगर इतना जब जिकर बहार आया समझे के बहार आई परैश्यत के बहार आई परैश्यत के बहार आई